Hello and welcome back friends, मैं हूं shreeshail और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल itmatters में। दोस्तों, कल के लिए जो एनालिसिस हमने किया था उस वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि अगर Bank Nifty 42,000 के ऊपर चला जाता है और, और ऊपर सस्टेन करता है तो हमें उसमें बहुत ज़्यादा बाइंग की रैली देखने को मिल सकती है। और उसके लिए जब वो 42,000 के ऊपर चला जाएगा, सिग्नल देगा, तो हम उसके बाद मैं आपको लेवल दूंगा कि हमें किस लेवल के बाद बाय करना है या फिर नहीं करना है। मुझे पॉसिबिलिटी नहीं लग रही थी कि Bank Nifty इतना ऊपर चला जाएगा, लेकिन कल Bank Nifty गैप अप के साथ ओपन हुआ और बहुत ज़्यादा यहाँ पे बाइंग भी हमें देखने को मिली। दोस्तों दोस्तों अब हम यहाँ पे देखेंगे कि मंडे के दिन क्या हो सकता है और पॉसिबिलिटीज़ क्या हो सकती है और क्या हमें अभी ट्रेड करना चाहिए Bank Nifty में या फिर नहीं। अब Bank Nifty ने हमें नए लेवल्स दिए हैं। Bank Nifty के ऑल टाइम हाई लेवल्स यहाँ पे आ चुके हैं। Bank Nifty का अब ऑल टाइम हाई 42,337 का बन चुका है, 345 का बन चुका है। और अब ऐसे में जब कोई Bank Nifty हो, कोई भी इंडेक्स हो, स्टॉक हो, नए लेवल्स देता है तो तुरंत हमें उसमें ट्रेड नहीं करना चाहिए। कुछ दिन उसका जो ट्रेंड है उसे ऑब्जर्व करना चाहिए और उसके बाद हमें उसमें ट्रेड लेना चाहिए। तुरंत यूं ही Bank Nifty ऊपर चला गया है उसमें ट्रेड लोगे तो आप फंसोगे। तो अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं यहाँ पे आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस भी निकाल, निकालूंगा। यहाँ पे ये जो दिया है हमने, हमें वो दिया है रेजिस्टेंस, और यहाँ पे जो दिया है वो हमारे लिए बन गया है सपोर्ट। तो मंडे के दिन अगर Bank Nifty, अ, 41,950 को ब्रेक करके नीचे की तरफ आता है और नीचे सस्टेन करता है तो आपको नीचे की तरफ बहुत ज़्यादा डाउन ट्रेंड की रैली दिखा, दिखाई दे सकती है और वो रैली 41,500 तक भी आपको डायरेक्टली लेके जा सकती है। इसके पीछे की वजह क्या है, तो इसके पीछे की वजह मैं आपको यहाँ पे MACD लगा के बताऊंगा। MACD देखिए एक इंडिकेटर है, यहाँ पे उसमें क्लबिंग हुआ है, ठीक है। उसके ऊपर की जो कैंडल बनी है ठीक है, उसके ऊपर की जो ये कैंडल बनी है, थोड़ा सा मैं बड़ा करके जूम करके दिखाता हूँ आपको यहाँ पे। ये जो कैंडल बनी है ना, वो रेड कैंडल बनी है। जब भी क्लबिंग होता है ऊपर के लेवल पे, एमएससीडी का ये जो लेवल है ऊपर का, वो सेलिंग का लेवल होता है। जब भी यहाँ पे कोई की कैंडल बनती है तो वो ये इंडिकेट करती है कि यहाँ पे सेलर्स एक्टिव हो चुके हैं और बहुत ज़्यादा सेलिंग होने वाली। तो जब भी सेलिंग लेवल पे प्रॉपर सेलिंग होनी चाहिए और उस तरह से अभी सेलिंग जारी है। कैसे पता चलेगा? देखिए, क्लबिंग से पहले ये एक इंडिसीजन कैंडल बना है, उसके बाद एक बहुत ज़्यादा सेलर प्रेशर वाला कैंडल बना है, उसके बाद के कैंडल में भी सेलिंग प्रेशर दिखाई दे रहा है, उसके बाद के कैंडल में भी सेलिंग प्रेशर था लेकिन बायर्स आ गए, यहाँ पर भी बायर्स आ गए, लेकिन सेलिंग प्रेशर बराबर है, यहाँ पे सेलिंग प्रेशर है, मतलब बहुत ज़्यादा कैंडल में हमें सेलिंग प्रेशर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो शायद मंडे के दिन कंटिन्यू हो सकता है। अगर Bank Nifty में मंडे के दिन सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू होता है और एमएससीडी में प्रॉपर सेलिंग होती है, ठीक है, जैसे यहाँ पर से प्रॉपर सेलिंग जारी है, बिल्कुल भी इस वक्त इम्प्रॉपर सेलिंग, इम्प्रॉपर बाइंग नहीं हुई है सेलिंग के दौरान, ठीक है, तो लगता है कि कंटिन्यूसली हो सकता है सेलिंग, पर उसके कुछ लेवल्स हैं, उस लेवल के नीचे आने के बाद ही हमें एंट्री करनी है। जैसे कि ये जो लेवल मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है forty one thousand nine hundred fifty, उसके नीचे जब जाएगा तभी उसी वक्त तुरंत नहीं करना है, हमें सोचना है उसके बारे में। हम, मैंने जो भी स्ट्रेटजीज डाली है, क्या उस स्ट्रेटेजी के हिसाब से फिफ्टी टू मूविंग एवरेज ऊपर है, सभी मूविंग एवरेज ऊपर है, कैंडल्स नीचे आ रहे हैं, ठीक है, और हम जो ओपनिंग कैंडल है उसका उसका जो सपोर्ट लेवल है उसे ब्रेक कर दिया है, ठीक है, सपोर्ट लेवल को तोड़ के नीचे कैंडल्स है सभी। ऐसे सिचुएशन में हमें वहाँ पे पुट लेना है, ठीक है। अगर 52 मूविंग एवरेज के ऊपर कैंडल है, बाकी मूविंग एवरेज ऊपर है बीच में, तभी भी हमें नहीं लेना है कोई भी ट्रेड। जब सभी सिचुएशंस करेक्ट आएंगे तो आपका प्रॉफिट भी करेक्ट होगा, ठीक है। अब मैं आरएसआई के हिसाब से आपको यहाँ पे बताऊंगा रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स के हिसाब से क्या हो सकता है। देखिए, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स ने यहाँ पे 60 के लेवल को ब्रेक तो किया है, लेकिन वो स्टीप नीचे की तरफ नहीं झुका हुआ है, थोड़ा सा ऊपर की तरफ है। तो यहाँ पे शायद ऐसा भी हो सकता है कि इम्प्रॉपर बाइंग भी हो सकती है मंडे के दिन, तो एमएससीडी में भी इम्प्रॉपर बाइंग दिखा सकते हैं और आरएसआई के हिसाब से भी यहाँ पे इम्प्रॉपर बाइंग होने के चांसेस बहुत ज़्यादा मुझे लग रहे हैं दोस्तों। तो अगर समझ लीजिए कि यहाँ पे इम्प्रॉपर बाइंग भी हो जाती है ठीक है, इम्प्रॉपर बाइंग हो जाती है। और अगर bank Nifty 42,300 के ऊपर चला जाएगा, जो ये लेवल्स है, और ऊपर सस्टेन करेगा, तो हमें ऊपर की बहुत ज़्यादा रैली दिखाई दे सकती है, बाइंग की रैली दिखाई दे सकती है, क्योंकि अब ये सब लेवल्स सभी के लिए नए हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा इमोशनल अटैचमेंट इन्वॉल्व हो सकता है। ऊपर की लेवल अनसर्टन है, किसी को पता नहीं है, तो बहुत ज़्यादा बाइंग भी हो सकती है, या फिर बहुत ज़्यादा नीचे की इस लेवल के आने के बाद बहुत ज़्यादा सेलिंग भी हो सकती है। तो इस हिसाब से आपको सावधानी से काम करना है। हाल नेक्स्ट वीक में हमें किसी भी तरह के इमोशनल थॉट में नहीं फंसना है और किसी भी तरह का कोई भी गलत ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। सोच समझकर सभी चीज़ें सही हो तो ही ट्रेड लेना है, या फिर हमें बहुत कम ट्रेड लेना है, हमें हमारा कैपिटल प्रिजर्व करना है दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही है। ये जो दो लेवल्स है वो, वो आप याद रखिए। 42,300 के ऊपर आपको बाइंग की रैली देखने को मिल सकती है और 41,950 के नीचे आपको सेलिंग की रैली दिखाई दे सकती है। अगर कभी भी आप ट्रेड लेते हो तो मिनिमम लॉस और मैक्सिमम प्रॉफिट के हिसाब से ट्रेड लीजिए। स्टॉप लॉस कम से कम लगाएं, आ, लेकिन अच्छा स्टॉप लॉस लगा कर ही काम करें, विदाउट स्टॉप लॉस काम ना करें दोस्तों। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारी के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। नीचे दिया हुआ बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि मेरी नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। और अगर आप candlestick pattern analysis का कोर्स करना चाहते हैं तो उसके प्लेलिस्ट की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में रख दी है। टेक्निकल एनालिसिस का कोर्स करना चाहते हैं तो उसके प्लेलिस्ट की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में रख दी है। ये कोर्सेज बिल्कुल फ्री है, आपको जाना है, सिर्फ वीडियोस देखना है और प्रैक्टिस करना है दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह की वीडियो के साथ आप सभी से मुलाकात जल्दी होगी। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you very much. Bye bye दोस्तों।